Samsung की तरब से हम लोग ने देखा है अभी की Galaxy F41 हमको mid-range category में मिला है और ये smartphone क्यो लोंज किया गया इसके बारे में मुझे नहीं पता है क्योंकि F41 और M31 इन दोने में हमको सारी चीज़े similar मिलती है केवल F41 में एक macro camera यहापर कम कर दिया गया है उपर से जो अभी Galaxy M31 Prime आने वाल है ये smartphone भी लगबख 16,000 रुपे का हमको मिलेगा और इस phone में और Galaxy M31 में कुछ भी चीज़े changes हमको नहीं मिलती है जिस तरह से भी Samsung ने सारी चीज़े हाँ पर teach की है तो सवाल यहाँ पर यह भी आता है कि इस phone को भी launch करने की जरुवत क्या है यारी कि आप लोग ने देखा कि Samsung की तरफ से यह जो price segment है यहाँ पर कुछ भी नया हमको देखने को नहीं मिल रहा है लेकिन जो Samsung की A series है यहाँ पर एक थोड़ा सा नया और थोड़ा सा interesting phone हमको देखने को मिलने वाला है जो की है Galaxy A42 अब यह जो smartphone इसके बारे में Samsung की तरफ से officially हर एक चीज जहाँ पर confirm कर दी रही है तो चली जड़ा देखते हैं यह जो smartphone है क्या नया हमको यहाँ पर मिलेगा तो सबसे पहले Samsung Galaxy A42 को जो लूक है यह थोड़ा सा नया और थोड़ा सा interesting हमको देखने को मिल रहा है यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है और यह जो smartphone है black white और grey तीन color brand में हमको देखने क होता ना हाले कि यहाँ पर जो build quality है वो अगें से polycarbonate की ही हमको देखने को मिलेगी और इसके बात बात करते हैं अगर internal की तो सबसे बहुत तो इस phone में भी हमको Samsung Galaxy M51 की तरह Qualcomm का chipset मिलेगा और थोड़ा सा powerful भी देखने को मिलेगा यानि कि Galaxy A42 में Qualcomm Snapdragon 750G का chipset हमको मिलेगा जो कि एक 5G chipset है और काफी अच्छे chipset यहाँ पर है साथी बात करते है RAM विरेन की तो 4GB, 6GB, 8GB के 3 RAM विरेन हमको यहाँ पर देखने को मिलेंगे 108 stories अभी यहाँ पर confirm की गई है लेकि मुझे लगता है 64GB वाले विरेन भी हमको यहाँ पर देखने को मिलेगा अगर बात करते हैं इस phone के camera की तो quad camera का setup हमको back side मिलेगा 48MP का primary camera, Samsung का ही sensor हमको मिलेगा 8MP का ultra wide और 5MP के वही micro और depth sensor जो selfie हमको मिलेगी वह मिलेगी 20MP की और इसके बाद में हम लोगों को यहाँ पर 5.14MP के बैटरी मिल जाएगी 15W की charging मिल जाएगी जो कि इस टाइम पर एक फाज चार्जिंग आज कर टाइम पर में इसको यहाँ पर नहीं कहूंगा, हाले कि USB Tab-C का port इस phone के साथ में हमको मिल जाएगा और साथ इस phone की जो display है, वो भी यहाँ पर Super AMOLED के देखने को हमको मिलेगी 6.6 inch के display होगी और इस phone के साथ में हमको in-display fingerprint sensor भी देखने को मिल जाएगा याईनि कि और ओल स्मार्टफोन हमको काफी अच्छा package हाँ पर देखने को लग रहा है लेकिन जो display यहाँ पर हमको मिलेगी, वो एक HD Plus के हमको मिलेगी जी हाँ और इस बात को Samsung ने obviously यहाँ पर confirm कर दिया है तो phone में आप लोग देखता हो यार कि almost हरी एक चीज़ हमको अच्छी यहाँ पर देखने को मिल रही है बट display जो है हमको Super Emulator के साथ में HD Plus के देखने को मिल रही है और अगर बात करता हूँ इस phone के pricing की और launch की तो सबसे फ़ले तो यह smartphone आपको European country में launch होता हूँ और वहाँ पर जो pricing बताए गई है अगर मैं इंडिया में convert करता हूँ तो लगबग 30-32,000 रुपे के आसपास में यह smartphone वहाँ पर launch होगा अब आप लोग सोच के देखो कि इस price में इस तरह की specification सरम को मिल रही है तो आपके recording यह phone अच्छा है यह फिर बेकार है और अगर मैं बात करता हूँ launch date की तो यह smartphone वहाँ पर नॉंबर्ग में launch होने वाला है यानि के अगले महने और उम्मीद आई है कि December के आसपास तक यह smartphone इंडिया में launch हो जाएगा यह फिर ऐसा भी हो सकता है कि 2021 की सुरुवात में यह smartphone इंडिया में launch हो तैकि Samsung यहाँ पर बोले कि 2021 में हमने अपने अपने 5G smartphone आप लोगों के लिए हाँ पर launch कर दिया है तो कुछ ऐसा है इस smartphone हमको देखने को मिल रहा है और मेरे recording यह जो smartphone है मलब almost है एक चीज़ यहाँ पर बढ़िया है बस यह पर जो display है यार वो HDR Plus I mean कैसा होने वाली है यहाँ पर यह smartphone इंडिया में जायर सी बात है M51 से ज़्यादा प्राइज पर हें launch होगा उपर से A series के smartphone है तो में भी यहाँ पर 77-68 इसके आसपास यह smartphone लोंच हो और इस पराइज में क्या आप लोग इस smartphone के लिए वेट करोगे केमेंट सेक्से ने मुझे जरूर से बताना इस उन्हें फिलाल के लिए तरह ही अगर आपके वीडियो काम के लगती है तो वीडियो को लाइक कर देना शेर कर देना पहले बार चनल पर आई हो किसका वेट करो यार सस्क्राब करके बलाइकन दबाके और पर कर दो ताकि आप लोगों को हन ने वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे बले मिल जाए मिलता हैं के लिए वीडियो में तब तक के लिए ओवर रेन आउट